हेलो फ्रेंज आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि बारिश में आप अपनी तुलसी के पौधे की ग्रोध को कैसे बढ़ा सकते हैं कुछ ऐसे काम अगर इस सब्वे बारिश के मौसम में आपने तुलसी के पौधे में कर लिया तो आप देखेंगे कि बारिश में आपका तुलसी का पौधा बहुत अच्छा ग्रोध करेगा इसमें बहुत ज़्यादा नई ब्रांचिस निकल कर आएंगी और कुछ ही दिन में आपका पौधा तीन गुनास फिल्ट से ग्रोध करेगा और कुछी दिन में आप देखेंगे कि जंगल की तरह गना हो जाएगा, पहले से जादा नई ब्रांचिस निकल कराएंगी आपके तूलसी के पौदे में, तो जो सबसे पहला step है तूलसी के पौदे में इसमें आपको करना वो है इसकी पूनिंग, पूनिंग में हमको पौदे और उंग्लियों की साहता से बस तोड़ लीजे, इसको कट नहीं करना है आपको, सिर्फ तोड़ना है आपको उंग्लियों की साहता से, तो जितने भी फ्लावर आपके इस समय तुलसी के पौदे में है, आप उनको तोड़ दीजे, क्योंकि यह जो फ्लावर है, यह पौदे ब्रांचिस निकल कर आएंगी यह देखे अभी मैंने कुछ दिन पहले ही तोड़ा था तो इसमें कई सारी नई नई ब्रांचिस निकल कर आ रही हैं तो सबसे पहला का स्टेप यही है कि आपको अपने तुलसी के पौधे के फूलों को हटा देना है दूसरा स्टेप आपको आ देखे नहीं चाहिए एक चौथा काम जो इसमें आप अपने तुलसी के पौधे में कर सकते हैं अगर आपने अपने तुलसी के पौधे को चोटे पौट में लगाया है तो आप इसे किसी बड़े पौट में ट्रांस्फर कर दीजिए जैसा कि आज मैं इस वीडियो में करने अगर आपको गोबर की खाद मिल जाए तो आप गोबर की खाद डालें अगर आप गाय की खाद डालना चाहते हैं तो आप इसमें आधा मिट्टी के साथ गाय की गोबर मिला लीजे अगर आपके पास गोबर नहीं है गोबर की खाद नहीं है वर्मी कंपोस्ट है आपके पा नबे टाइम तक न रुकें अभी पॉद्व को हम पूरी तरीके से बहा निकाल लेंगे यह देखिया इने अपने तुल्सी के पौद्व को चोटी गंले से बहा निकाल लिया है और जो इसका root ball है इसको हमें नहीं तोड़ना है हमें जो इसके root ball को बिल्कुल भी touch नहीं करना है क्योंकि अगर हम इसको तोड़ेंगे तो जो इसके छोटे-छोटे roots है जो की मिट्टी से पानी और खाद लेते हैं उनको नुकसान पहुचेगा और हमारे पौदे को नुकसान पहुच सकता है तो इसलिए आपको root ball नहीं तोड़ना है बहुती साफधानी से निकालने के बाद इसको हमें नए पौट में लगाना है जैसा कि मैंने निकाल लिया है और ऐसा का ऐसा ही मैं इसमें लगा दूँगी इसे दूसरे pot में इसके बाद जो potimix हमने तियार की थी जिसमें मैंने आधा गोबर की खाद ली थी और आधा मिट्टी लिया था तो इसको मैं पौदे में डालूँगी यहां मैं एक fertilizer का small कर रही हूँ वो fertilizer में क्या डालने वाली हूँ अपने तूसी के पौदे में वो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ पूरी मिट्टी डालने से पहले ही बीच में उस fertilizer को आपको यहां डाला है Friends, तूसी के पौदे को हमेशा आप रेतिली मिट्टी में लगाए चिकनी मिट्टी में आपको तूसी के पौदे को नहीं लगाना है अगर आप चिकनी मिट्टी में लगाते हैं तो root की growth बहुत कम होती है और पौदा भी कम grow करता है यहां जो दो चीजे में समाल कर रही हूँ, खाद के तौर पे अपने तुलसी के पौदे में डालने के लिए पहली जो चीज मैंने इसमें ली है, मैंने लिया है चार-पांच मुट्टी नीम की खली नीम की खली आपको किसी भी pesticide shop से मिल जाएगा नीम की खली नीम की पत्यों और नीम के बीज से बनता है अगर आपके पास नीम की खली नहीं है और आपके घर के आसपास नीम का पेड़ है तो आप खुद से नीम की पत्यों को और नीम के बीज को सुखा कर उसको कूट कर नीम की खली बना सकते है इसके साथ ही जो दूसरी चीज मैंने ली है वो है सूखी चाई की पत्ती जब चाई की पत्ती उबल जाती है जो चाई बनाते समय तो उस चाई की पत्ती को आप फेके ना चाय की पती में नाइटोजन की बहुत अच्छी मात्रा होती है जिससे तुलसी में जादा से जादा नई ब्रांचिस निकल कर आती है और जो नीम है वो पौदे को कीड़े और फंगस से बचाता है तो नीम की खली का इसमाल करने का जो फायदा ये है कि नीम की खली एक बहुत कीड़ा या फंगस ना लगे फ्रेंग्स वाटरिंग करने के बाद आप पौधे को शेड़ वाली जगह पे रखेंगे एक से दो दिन के लिए उसके बाद आप इसे जहां पर रखना चाहते हैं वहां पर रख दीजे ये देखिए आप हमने इसमें पानी डाला था और कुछ दिन बाद आप देखिए कि इसमें पहले से जादा नई ग्रोध आ गई है और आप देख सकते हैं कि इसमें कितने जादा नए फ्लावर निकल कर आ गए हैं और पौधा पहले से जादा हरा दिखाई दे रहा है और इसकी ग्रोध भी सिर्फ साथ दिन में बहुत अच्छी हो गई है अगर ये काम अभी आप बारिश में कर लेंगे तो आने वाला जो बारिश का टाइम है इसमें इसकी ग्रोध और भी बढ़िया हो जाएगी और आपका तुलसी का प्लांट बहुत ही तेजी से ग्रोध करेगा बारिश में तुलसी के पौधे को फंगस और कीड़े से बचाने के लिए जो सबसे इंपौर्डेंट काम है वो है आपको आपकी तुलसी के पौधे की सफाई करते रहना है आप ये देखे सिर्फ साथ दिन में कितनी सारी घांस उपकर आ गये इसमें तो इस तरीकी की सूखी वी पत्तियों और घांस को आप टाइम टाइम पर अप आप उसका इस्तमाल अगर अपने पौधे में करेंगे तो इससे भी आपकी तुलसी के पौधे की ग्रोध बारिश में बहुत अच्छी होगी पर चाई की पत्ती को पहले आप अच्छे से धो कर उसको सुखा लिजे सुखी वी चाई की पत्ती को 3-5 चमच आप 10 दिन में एक बार अपने तुलसी के पौधे में डाल दिजे अगर आपके तुलसी के पौधे में कोई कीडा या फंगस लग रहा है तो आप इस पर बेकिंग सोडा का स्प्रे कर सकते हैं बेकिंग सोडा को आप आदा चमच बेकिंग सोडा एक लिटर पानी में गोल कर इसका स्प्रे कर दिजिए अपने तुलसी के पौधे में या फिर एक चमच हलदी पाउडर आप 15 दिन में एक बार अपने तुलसी के पौधे की मिट्टी में मिला देंगे तो इससे भी आपके तुलसी के पौदे में कोई फंगस या कीडा नहीं लगेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरू करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू